हेलो दोस्तों, आप लोगों की तैयारी कैसे चल रही है? मुझे उम्मीद है कि आपकी तैयारी जोरों शोरों के साथ चल रही होगी। दोस्तों, व्यापम के द्वारा सहायक श्रम पदाधिकारी, श्रम निरीक्षक, श्रम उप निरीक्षक के रिक्त पदों की भर्ती की जानी है। और दोस्तों, जो आवेदन पत्र भरने की जो प्रारंभिक तिथि है वह 13/7/18 है। लगभग 6-7 दिन हो गए फॉर्म को भराते हुए और बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जो फॉर्म भर चुके होंगे। और आवेदन पत्र भरने की जो अंतिम तिथि है वह है 5/8/18। और दोस्तों, जो कई स्टूडेंट्स को मैंने देखा है जो अंतिम डेट का वेट करते हैं और फॉर्म भी नहीं भर पाते। तो दोस्तों, आप ऐसा ना करिए, अगर आप सीरियसली पढ़ाई कर रहे हैं तो बिल्कुल कल ही जाइए, फॉर्म को भरिए और अपनी प्रिपरेशन जो है स्टार्ट करिए, ठीक है। 19 अगस्त 2018, 19 अगस्त 2018 को इसका पेपर होगा। और दोस्तों, कुल 14 पद के लिए पेपर होना है, कुल 14 पद की भर्ती होनी है। और आपका जो क्वालिफिकेशन है वो केवल ग्रेजुएशन है, स्नातक। दोस्तों, जो LOI का जो सिलेबस था 2015 में, सेम वही सिलेबस है, इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है। इसमें भी 3 भाग है। पहले भाग में सामान्य ज्ञान, सामान्य अध्ययन, जिसमें सामान्य अध्ययन और छत्तीसगढ़ 2 पार्ट है। उसके बाद आपका कंप्यूटर का है, कंप्यूटर का 20 नंबर का। और उसके बाद फिर योग्यता परीक्षण, जिसमें तार्किक है, आपका सामान्य मानसिक योग्यता, हिंदी और इंग्लिश और छत्तीसगढ़ी भाषा, जो कि ये सब हमें पढ़ना है। तो दोस्तों, आपकी रणनीति क्या होनी चाहिए इस LOI exam के लिए? तो मैं आपको बता देता हूं कि आप सबसे पहले व्यापम द्वारा आयोजित LOI का जो पिछला प्रश्न पत्र है जो 2015 में हुआ था, उसे देख लीजिए कि कैसा प्रश्न पूछा गया था। तो दोस्तों चलिए इसकी भी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो का जो मेन उद्देश्य है वो यही है, मैं बस आपको यह दिखाना चाह रहा हूँ कि जो पिछले बार एग्जाम हुआ था LOI का, उसमें क्या क्या पूछा गया था। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं कि ये जो सामान्य अध्ययन है टोटल 80 नंबर का, 80 नंबर जिसमें से 48 क्वेश्चन इससे पूछे गए थे सामान्य अध्ययन से, और बचे जो 32 क्वेश्चन थे वह छत्तीसगढ़ से पूछे गए थे। तो यहाँ अपन देख रहे हैं कि सामान्य अध्ययन जिसमें से इतिहास और स्वतंत्रता तक का जो था उसमें 9 प्रश्न पूछे गए थे। भारत और भौतिक, सामाजिक एवं आर्थिक भूगोल से लगभग भूगोल, मेन भूगोल से प्रश्न पूछे गए थे, जो कि 7 नंबर का प्रश्न आया था, 7 क्वेश्चन थे। और संविधान से 6 प्रश्न पूछा गया था। अर्थव्यवस्था के 2 प्रश्न आए थे, जिसमें से एक करंट था। और विज्ञान प्लस वो प्रौद्योगिकी से 8 क्वेश्चन पूछे गए थे, जिसमें से एक दो प्रश्न जो थे प्रौद्योगिकी के वो करंट के थे। और जो दर्शन, कला, साहित्य, संस्कृति, इसमें से एक क्वेश्चन जो था वो दर्शन से था और एक संस्कृति से, तो कुल 2 क्वेश्चन इसमें से पूछे गए थे। और समसामयिकी घटना तथा खेल, तो टोटल सबसे ज़्यादा प्रश्न 11 क्वेश्चन जो समसामयिकी से पूछे गए थे, और जो 3 क्वेश्चन थे वह पर्यावरण से थे।
दोस्तों कुछ मिनट पहले मैंने बात की थी रणनीति की, तो यही तो है एक रणनीति जिसके द्वारा आप आसानी से कोई भी एग्जाम पास कर सकते हैं। आप इसे एक बार समझ लीजिए। और दोस्तों मैं आज केवल सामान्य अध्ययन का जो क्वेश्चन इसमें पूछा गया था, टोटल 48 क्वेश्चन है, जिसे मैं आपको बता देता हूँ और उसमें जो कुछ फैक्ट्स हैं उसको भी मैं बता दूंगा। दोस्तों जो मुझे PDF मिला है क्वेश्चन पेपर को ऐसा ही मिला है, वैसे ही मैं बोल के आपको सुना रहा हूँ तो आपको समझ आ ही जाएगा। तो इसका जो पहला प्रश्न है वह राष्ट्रीय एकता दिवस किसके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया गया? तो इसका उत्तर होगा सरदार वल्लभ भाई पटेल। इनका जो जन्म है वो 31 अक्टूबर को हुआ था और 31 अक्टूबर को ही राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जाता है। दोस्तों इसमें जो फैक्ट्स है वो यह है कि इन्हें लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है और इन्हें भारत का बिस्मार्क कहा जाता है। बिस्मार्क इसलिए क्योंकि इन्होंने भारत का एकीकरण किया था। दोस्तों जो अगला क्वेश्चन है वह मिलान करने वाला है। तो इसमें पूछा गया कि सीमेंट जो कि कैल्शियम के एल्यूमिनेट एवं सिलिकेट यौगिकों का मिश्रण होता है। कांच जो कि सोडियम ऑक्साइड, कैल्शियम ऑक्साइड और रेत का जो मिश्रण बनाकर इसे बनाते हैं। और स्याही जो है वह कार्बन ब्लैक की मात्रा, इसमें कार्बन ब्लैक की मात्रा होती है किसमें, स्याही में। और जो साबुन होता है वह उच्च वसीय अम्लों के सोडियम लवण होते हैं। और दोस्तों जो कांच होता है, कांच अक्रिस्टलीय ठोस पदार्थ होता है। अगला क्वेश्चन है भारत अफ्रीका सम्मेलन कितने अफ्रीकी देश। तो दोस्तों ये जो करंट का क्वेश्चन है, तो जितने भी इसमें करंट के क्वेश्चन है उसको सबको मैं स्किप करता चलूंगा, ठीक है। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से किस स्थान के किले में अकबर ने जहांगीरी महल बनवाया था? जहांगीरी महल तो कहाँ बनवाया था? आगरा में, जो कि इस किले में बनी एक महत्वपूर्ण इमारत है। अगला प्रश्न है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 में निम्नलिखित में से क्या सम्मिलित है? तो कार्योत्तर विधि के से संरक्षण, दोहरे दंड से संरक्षण और आत्म अभिशंसन से संरक्षण। तो दोस्तों इसका जो है तीनों उपयुक्त सभी इसके आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन है कितने उद्योग कोर क्षेत्र में शामिल हैं? तो दोस्तों वर्तमान में जो 8 उद्योग हैं, 8 उद्योग जो कि कोर क्षेत्र में शामिल हैं और ये आठों के नाम मैं आपको बता देता हूँ। पहला है कोयला, दूसरा सीमेंट, तीसरा कच्चा तेल, चौथा विद्युत, पांचवा उर्वरक, छठवां प्राकृतिक गैस, सातवां तेल शोधन और आठवां जो है वो इस्पात। तो इस प्रकार जो 8 उद्योग है वह कोर क्षेत्र में शामिल हैं। अगला प्रश्न है 2011 की जनगणना के आधार पर सर्वाधिक वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? तो यह है कुरंग कुमे जिला, जो कि अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है पुष्टि मार्ग का संस्थापक। तो पुष्टि मार्ग का जो संस्थापक है वो वल्लभाचार्य जी हैं और इनके द्वारा प्रतिपादित शुद्धाद्वैतवाद दर्शन के भक्ति मार्ग को ही पुष्टि मार्ग कहा जाता है। दोस्तों अगला क्वेश्चन है वाकाटकों के पतन के पश्चात निम्नलिखित में से किसने उत्तरी कर्नाटक के समुद्र तटीय पट्टी में कदम राज्य की स्थापना की थी? तो इसका उत्तर है मयूर शर्मन। मयूर शर्मन ने कदम राज्य की स्थापना की थी। दोस्तों मयूर शर्मन के बारे में आपको कुछ बताना चाहूँगा कि किसी पल्लव वंश के राज्य अधिकारी द्वारा किसी पल्लव वंश के राज अधिकारी द्वारा अपमानित होकर प्रतिशोध स्वरूप कर्नाटक में इन्होंने छोटा सा राज्य की स्थापना की थी, कदम्ब राज्य की स्थापना। अगला प्रश्न है, प्राचीन काल में कृष्णा और गोदावरी नदियों की घाटियों में निम्नलिखित में से इस मूर्तिकला का विकास हुआ था। तो कृष्णा और गोदावरी नदियों की घाटियों में अमरावती कला का मूर्तिकला का विकास हुआ था। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायिक पुनरावलोकन आधारित है? तो अनुच्छेद 21 में न्यायिक पुनरावलोकन आधारित है। और दोस्तों, न्यायिक पुनरावलोकन से तात्पर्य न्यायालय की उस शक्ति से है जिस शक्ति के बल पर वह विधायिका द्वारा बनाए गए कानूनों, कार्यपालिका द्वारा जारी किए गए आदेशों तथा प्रशासन द्वारा किए गए कार्यों की जांच करती है कि वह मूल ढांचे के अनुरूप है या नहीं, और जो मूल ढांचे के प्रतिकूल नहीं होने पर न्यायालय उसे अवैध घोषित कर सकती है। तो इस प्रकार यह न्यायालय पुनरावलोकन है। अगला प्रश्न है, विश्व में भारत का कुल कितना क्षेत्रफल है और इसमें कुल कितनी जनसंख्या निवासरत है? तो इसका उत्तर है 2.42 जो कि क्षेत्रफल है विश्व में, और 17.5 जो कि जनसंख्या है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में प्रसिद्ध कांग्रेस लीग समझौता हुआ था? तो यह हुआ था आपका 1916 में, और इसे लखनऊ समझौता के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, सुंदरवन की वनस्पति होती है। तो सुंदरवन की जो वनस्पति वह मैंग्रोव प्रकार की होती है, और जो मैंग्रोव जो होते हैं वो खारे पानी में तटीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं। अगला प्रश्न है, जब नदी में अत्यधिक मात्रा में सीवेज छोड़ा जाता है तब उसका बीओडी बढ़ जाता है। सीवेज मतलब आपका वाहित मल, और बीओडी मतलब बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, जिसे हिंदी में जैविक ऑक्सीजन मांग कहेंगे। अगला क्वेश्चन है, काराकोरम क्या है? तो काराकोरम एक पर्वत श्रृंखला है और यह इसका जो विस्तार है वह 3 देश में भारत, पाकिस्तान और चीन तक है। और इसी काराकोरम में ही दुनिया की सबसे ऊंची चोटी K2 Godwin Austen है, जो कि दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। और यदि आपसे मैं क्वेश्चन करूं कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? K2 Godwin Austen. और कहाँ पर स्थित है? तो काराकोरम पर्वत में। और जो काराकोरम जो पर्वत है वह हिमालय का भाग है। अगला क्वेश्चन है, भारत में व्यापक मुद्रा M3 का सूचक क्या है? तो M3 का जो सूचक है वह जनता के पास करेंसी, बैंकों में जमा, बैंकों में संवर्धक जमा और उपयुक्त सभी, तो ये सभी जो है वो M3 से रिलेटेड है। भारत में वर्षा किन पवनों से होती है? तो भारत में जो वर्षा होती है वह दक्षिण पश्चिम मानसून से होती है। तो ये मान लीजिए कि आपका भारत है, तो ये जो है दक्षिण पश्चिम। अगला क्वेश्चन है, सुल्तान के रूप में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा अपने दक्षिणी अभियान में निम्नलिखित में से किस राज्य को प्रथम विजित किया था? तो प्रथम जो विजित किया था उसको किसको किया था? तो देवगिरी के यादव को हराया था। और दोस्तों ये जो अलाउद्दीन खिलजी, इसके बारे में हमेशा कुछ ना कुछ प्रश्न पूछता है, CGPSC हो या CG Vyapam या SSC railway, सभी में क्वेश्चन आते हैं इसके अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। और इसका जो महत्वपूर्ण कार्य था वह बाजार नियंत्रण प्रणाली की व्यवस्था, जो कि वर्तमान में अभी भी लागू है। और जो अलाउद्दीन जो खिलजी है, यह खिलजी वंश का दूसरा शासक था और इसका जो वास्तविक नाम है वह गुरसाप था, गुरसाप। और इसके समय में 6 बार मंगोलों का आक्रमण हुआ था। और अलाउद्दीन खिलजी जो है उनके द्वारा नगद वेतन और स्थायी सेना रखना प्रारंभ किया गया था। और अलाई दरवाजा, क्वेश्चन आता है, अलाई दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था? तो अलाई दरवाजे का जो निर्माण है वह अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा कराया गया था। तो इस प्रकार के प्रश्न इनसे पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, वातावरण में उपस्थित ऑक्सीजन का अधिकांश भाग किससे प्राप्त होता है? तो फाइटोप्लैंक्टन। और जो फाइटोप्लैंक्टन, इसके बारे में आपको बता देता हूँ कि समुद्रिक पारिस्थितिक तंत्र पृथ्वी के 71% हिस्से में फैला हुआ है। क्योंकि समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के उत्पादक फाइटोप्लैंक्टन होते हैं, इसलिए सर्वाधिक ऑक्सीजन समुद्री उत्पादक द्वारा वातावरण में मुक्त किए जाते हैं। तो इस प्रकार ऑक्सीजन का जो अधिकांश भाग किससे प्राप्त होता है? तो फाइटोप्लैंक्टन के द्वारा प्राप्त होता है। अगला प्रश्न है, सॉलिसिटर जनरल के विषय में क्या सही है? तो सही है यह एक वैधानिक पद है और उसके बाद वह भारत के महान न्यायवादी की सहायता करता है। तो सॉलिसिटर जो जनरल उसके बारे में सही है कि यह एक वैधानिक पद है और वह भारत के महान्यायवादी की सहायता करता है। तो आपका उत्तर हो गया BC। अगला प्रश्न है, 1840 में निम्नलिखित में से किसने महाराष्ट्र के प्रथम सुधार संगठन परमहंस सभा की स्थापना की थी? तो परमहंस सभा की स्थापना महाराष्ट्र में दादोबा पांडुरंग तरखेड़कर के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान में मिनी माता रोग जल में किसके प्रदूषण से हुआ था? तो दोस्तों ये जो पारा है, पारा की अधिकता के कारण मिनी माता रोग होता है। तो जापान में 1953 में हुआ था पहली बार, सबसे पहली बार। और व्यापम या CGPSC आपसे क्वेश्चन पूछता है कि कैडमियम की अधिकता के कारण कौन सा रोग होता है? तो कैडमियम की अधिकता के कारण इटाई इटाई रोग होता है। नोट कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा, क्या पता इस एग्जाम में ही पूछ दे। अगला क्वेश्चन है, स्मोक ऐसे स्थानों का सामान्य प्रदूषक होता है जहां पर, तो स्मोक मतलब होता है धुआं सा, जो कि वायु प्रदूषण की एक अवस्था है। तो वायु में SO2 की मात्रा अधिक होती है तो स्मोक ऐसे स्थानों का सामान्य प्रदूषक होता है जहां पर वायु में SO2 की मात्रा अधिक होती है। अगला क्वेश्चन है, मोटर कार के रेडिएटर का शीतलन उपक्रम सिद्धांत पर आधारित है। तो जो मोटर कार का जो रेडिएटर होता है, तो रेडिएटर यह गर्म शीतलक हवा को ठंडा करके ठंडा किया जाता है और शीतलक से गर्मी को अवशोषित करके ठंडी हवा गर्म करता है। तो इस प्रकार इसका जो उत्तर है वह ऑप्शन बी संवहन। अगला क्वेश्चन है, 1945 के शिमला सम्मेलन के समय निम्नलिखित में से कौन सा भारत का वायसराय था? तो उस समय वायसराय था लॉर्ड वेवेल। और जो लॉर्ड वेवेल द्वारा यह सम्मेलन राजनीतिक दलों का एक सम्मेलन जो कि शिमला में आयोजित किया गया था, इसलिए इसे शिमला सम्मेलन के नाम से जाना जाता है। और इस सम्मेलन का जो मुख्य उद्देश्य है भारत की वैधानिक समस्या को सुलझाना था, जो कि यह सम्मेलन जो कि असफल रहा। दोस्तों इसमें सूची मिलान करना है आपको। तो इसमें विटामिन का होता है कैरोटीन, एंजाइम का होता है पेप्सिन, हार्मोन का होता है प्रोजेस्टेरॉल और प्रोटीन का हुआ कीरेटिन। तो इस प्रकार ऑप्शन बी सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न विकिरणों को उनके आवृत्ति के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। घटते क्रम मतलब सबसे बड़ा पहले, तो सबसे बड़ा है वह एक्स किरणें है, एक्स किरणें के बाद पराबैंगनी किरणें, पराबैंगनी के बाद आपका सूक्ष्म तरंगे और सूक्ष्म तरंगों के बाद रेडियो तरंगे। तो इस प्रकार आपका ऑप्शन जो सी है वो सही है। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति की अध्यादेश जारी करने की शक्ति के विषय में सही क्या है? तो ए, जब संसद सत्र में ना हो तब यह जारी किया जा सकता है, तो ये सही है। जब संसद का एक सदन सत्र में ना हो तब यह जारी किया जा सकता है, यह भी सही है। इसे वापस नहीं लिया जा सकता, तो यह गलत है, इसे वापस लिया जा सकता है। अध्यादेश जारी द्वारा मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है, तो यह गलत बात है भाई, है ना, मौलिक अधिकारों को निलंबित नहीं किया जा सकता। न्यायालय में अध्यादेश को इस आधार पर चुनौती नहीं दी जा सकती कि अध्यादेश जारी करने की शक्ति का असद्भावनापूर्ण उपयोग किया गया है, तो ये सही बात है। संविधान के किसी भी भाग पर अध्यादेश जारी किया जा सकता है, तो किसी भी भाग पर अध्यादेश जारी नहीं किया जा सकता। तो इस प्रकार ऑप्शन ए बी ई। अगला क्वेश्चन है, शेख बहाउद्दीन जकारिया निम्नलिखित में से किस सूफी सिलसिले से संबद्ध थे? तो इसका उत्तर होगा सुहरावर्दी। और जो चिश्ती संप्रदाय है, चिश्ती जो सिलसिला है उससे मुउद्दीन चिश्ती, और जो कादरी है उससे सैयद मोहम्मद गिलानी, ये सभी संबंधित थे।
अगला प्रश्न है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? दोस्तों ये जो क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा एग्जाम में पूछा जाता है। एसएससी चाहे रेलवे या CG Vyapam, CGPSC, किसी भी एग्जाम में पूछा जाता है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है। तो यह ओजोन परत अवक्षय को रोकने से संबंधित है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है, एस्ट्रोसेट उपग्रह छोड़े जाने का उद्देश्य निम्नलिखित में से किस पर शोध किया जाना है? तो खगोल विज्ञान पर शोध किया जाना है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो एस्ट्रोसेट खगोलीय शोध को समर्पित भारत की पहली वेधशाला है। अगला क्वेश्चन है, सोडियम कार्बोनेट का जलीय विलयन क्षारीय प्रकृति का होता है क्योंकि सोडियम कार्बोनेट का होता है, क्या होता है सोडियम कार्बोनेट का? तो जल अपघटन होता है। जल अपघटन मतलब जल के तत्वों का अलग अलग हो जाना। और जो सोडियम कार्बोनेट को धोने का सोडा भी कहते हैं, बार बार एग्जाम में आता है कि धोने का सोडा का रासायनिक नाम क्या है, तो सोडियम कार्बोनेट। और सोडियम कार्बोनेट का जो पूरा नाम है वह क्या है? तो सोडियम कार्बोनेट डेकाहाइड्रेट। और इसके बारे में इसका उपयोग जो है कपड़ा धोने के लिए किया जाता है। तो यह और ये अकार्बनिक अयौगिक है सोडियम कार्बोनेट। जितने सारे फैक्ट्स हैं इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है, सागर से ऊर्जा कहाँ निकाली जाती है? तो इसका उत्तर है कुलशेखरपट्टनम। कुलशेखरपट्टनम। सर्वोच्च न्यायालय के किस निर्णय ने अंतिम रूप से संसद की शक्तियों को प्रभावित किया? तो दोस्तों इसका सीधा उत्तर है केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। तो ये जो है ये संविधान जब पढ़ेंगे तो बहुत अच्छे से इसके बारे में पढ़ेंगे। फिलहाल अभी इतना बस जान लीजिए कि केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। निम्नलिखित में से क्या सुमेलित नहीं है पूछ रहा है, नोटिस कीजिएगा नहीं है। तो सबसे पहले क्या सुमेलित है उसको देख लेंगे अपन। तो इसमें दिया भारत सरकार की समस्त कार्यपालिका कार्यवाही राष्ट्रपति के नाम से की हुई कही जाएगी। तो बिल्कुल सही बात है भाई, कार्यपालिका कार्यवाही जो है वो राष्ट्रपति के नाम से ही कही जाती है। अगला पॉइंट है, किसी विषय को जिस पर मंत्रिपरिषद ने विनिश्चय किया है किंतु मंत्रिपरिषद ने विचार नहीं किया है, राष्ट्रपति द्वारा उपेक्षा किए जाने पर मंत्रिपरिषद के समक्ष उस विषय को प्रस्तुत किया जाएगा। तो यह तो गलत बात है। गलत इसलिए क्योंकि किसी मंत्री के अगर कोई भी विनिश्चय मंत्री करता है लेकिन मंत्रिपरिषद विचार नहीं कर रहा है तब तक कुछ नहीं हो सकता उसका, और राष्ट्रपति द्वारा उपेक्षा किए जाने पर भी उसे विषय को नहीं रखा जाएगा, तो यह गलत है। अगला पॉइंट दिया है, संघ के कार्यपालक के प्रशासन संबंधी मंत्रिपरिषद के सभी विनिश्चय प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को संसूचित करेगा। तो ऐसा नहीं होता, ठीक है, तो यह गलत है, सुमेलित नहीं है। राष्ट्रपति भारत सरकार का कार्य अधिक सुविधाजनक किए जाने के लिए और मंत्रियों में उक्त कार्य को आवंटन के लिए नियम बनाएगा। तो ये बिल्कुल सही बात है, राष्ट्रपति जो है नियम बनाता है, है ना, सुविधाजनक किए जाए मंत्रियों और उक्त कार्य के आवंटन के लिए नियम बनाएगा।
प्रधानमंत्री प्रशासन से संबंधित जो जानकारी राष्ट्रपति मांगे वह देगा। तो प्रधानमंत्री जो है प्रशासन से संबंधित जो जानकारी राष्ट्रपति मांगे वह देगा, तो यह गलत है। तो इस प्रकार इसका जो आंसर है वह BCE, जो कि सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन है, धान चावल कौन सी फसल है? तो धान जो चावल है वह खरीफ की फसल है। और हमेशा दोस्तों यह क्वेश्चन पूछता है कि कौन सी रबी फसल कौन सी खरीफ फसल है, तो मैं आपको बता देता हूँ सबसे अच्छा तरीका कि आप किसी भी एक चीज़ को याद कर लो, या तो रबी को याद कर लो या तो खरीफ को याद कर लो। जैसे यहाँ पूछा है खरीफ फसल, तो यहाँ धान है वह खरीफ फसल के अंतर्गत आती है और खरीफ फसल के जो अंतर्गत आती है वह मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंगफली, मूंग, सूरजमुखी और सोयाबीन। तो ये सभी जो है वो किसके अंतर्गत आते हैं? तो खरीफ फसल। तो इस प्रकार आप याद कर सकते हैं। और जो जून जुलाई में बोए जाते हैं और अक्टूबर के आसपास काट लिए जाते हैं। तो इस प्रकार इसका जो है पूछा जाता है प्रश्न। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस बादशाह के समय मुगल चित्रकला अपने सर्वोच्च शिखर पर थी? तो दोस्तों इसका उत्तर है जहांगीर। जहांगीर के समय जो मुगल चित्रकला है अपने सर्वोच्च शिखर पर थी। और दोस्तों इसके बारे में जो दो चार फैक्ट्स हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं कि जो जहांगीर है उसका बचपन का नाम क्या था? तो उसके बचपन का नाम सलीम था। इनकी जो पत्नी थी उनका नाम था नूरजहाँ। और नूरजहाँ जो कि उनका वास्तविक नाम पूछा जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है कि नूरजहाँ का वास्तविक नाम क्या था, तो मेहरुन्निसा। और इन्होंने सिख के पांचवें गुरु अर्जुन देव की हत्या करा दी थी। इस प्रकार से इनके बारे में प्रश्न पूछा जाता है। और न्याय की जंजीर किससे संबंधित है? तो आपके जहांगीर से संबंधित है। तो ऐसे क्वेश्चन इनसे पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में सिंधु घाटी सभ्यता का स्थान लोथल स्थित है? तो लोथल कहाँ पर स्थित है? तो अपने गुजरात में स्थित है आपके। और जो हरियाणा है, हरियाणा में बनवाली, राजस्थान में कालीबंगन और पंजाब में रोपड़। तो ये सभी जो है सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों यह 2015 LOI का क्वेश्चन पेपर है जिसमें इस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे और ऐसे ही प्रश्न आपको आने वाले LOI exam में देखने को मिलेंगे, इसलिए आप अपनी तैयारी अच्छे से करिए। कल मैं छत्तीसगढ़ के क्वेश्चन जो कि LOI में पूछा गया था उसका वीडियो भी अपलोड कर दूंगा और साथ ही मैं यह भी बताऊंगा कि किस पार्ट में कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।